साईं के बारे में काफ़ी कुछ लिखा और कहा गया, परंतु वे अनंत असीम अखिल मंडलाकार हैं, अतः उनकी महिमा को कभी भी शब्दों और ग्रंथों में नहीं बांधा जा सकता। साईं के सब भक्तों पर अनगिनत उपकार हैं। उनकी कृपा वर्षा और लीलाएं निरंतर हो रही हैं। मैं आज आपको बाबा की एक अद्भुत लीला के बारे में बताती हूँ। हमारा एक ग्रुप था, बाबा के हम साईं भक्त कुछ जुड़े हुए थे। उस ग्रुप में एक साईं भक्त थे, बहुत ही प्यारे साईं भक्त, बाबा की सेवा में हमेशा आगे रहते, कभी भी दिन रात नहीं देखते। उनको बाबा के लिए, बाबा का कोई भी काम को हमेशा तैयार रहते। तो वो चौंतीस साल के थे, पर उनकी शादी नहीं हुई। उनके माँ बाप का बचपन में ही स्वर्गवास हो गया। भाई अच्छे थे, परंतु किसी कारणवश रिश्ता नहीं हो पाया। वो अब शादी के लिए सोचते भी नहीं थे। तो मेरे मन में एक दो बार ख्याल आता था कि बाबा आपका इतना अच्छा भक्त है, आप ही इसके लिए कोई ना कोई जीवन साथी देखो ना। तो एक बार हम पचास लोगों का ग्रुप शिरडी गया हुआ था, तो बीस पच्चीस लोग, एक मेरे फ्रेंड थी वो लेकर गई हुई थी और बीस पच्चीस लोग मेरे साथ थे। तो हम एक दिन दस पंद्रह लोग बाबा के संस्थान द्वारवती में एक कमरे में बैठे थे। तो मेरी फ्रेंड के साथ एक माँ बेटी भी आए हुए थे। जब हम कमरे में बैठे थे तो वो माँ बेटी और ये साईं भक्त भी था। अचानक ही उस लड़की को देखकर मेरे मन में ख्याल आया कि ये लड़की तो साईं भक्त के लिए अच्छी रहेगी। मुझे ख्याल नहीं आया, शायद बाबा ने मेरे मन में ये भाव भरा, बाबा चाहते थे। तो मैंने अपनी फ्रेंड को धीरे से कहा कि ये लड़की साईं भक्त के लिए कैसी रहेगी। तो वो कहने लगी कि दीदी ये तो बहुत अच्छा रहेगा अगर ये रिश्ता हो जाए। तो भक्त भी सुन रहा था, वो फिर मुझे कहने लगा, क्या दीदी इस उम्र में मेरा रिश्ता होगा, आप क्यों सोचते हो मेरे रिश्ते के लिए? मैंने कहा नहीं, अगर मेरे को शिरडी में बैठकर अगर मुझे बाबा ने भाव भरा है तो इसमें कोई ना कोई राज ज़रूर है। तो लड़की की माँ से बात की गई तो लड़की की माँ बोले कि सवाल ही नहीं पैदा होता इस रिश्ते का, क्योंकि इनकी जो कास्ट थी वो अलग थी, लड़का बनिया था और लड़की धोबी थी। तो लड़की की मदर कहने लगी कि इसके मामा तो बहुत सख्त हैं, अगर मैंने इसकी कहीं दूसरी कास्ट में शादी की तो वो उस लड़की को ही मार देंगे। फिर हम लोग वापस आ गए। लड़के के मन में लड़की के लिए थोड़ी फीलिंग्स आ गई और लड़की के मन में भी आ गई। दोनों को पता चल गया था कि हमारे रिश्ते की बात हो रही है। तो वहाँ से आने के बाद मैं दूसरे शहर में शिफ्ट हो चुकी थी। मैं दूसरे शहर से गई थी शिरडी, पहले मैं वहाँ उस शहर में रहती थी। तो मैंने फिर अपनी फ़ोन पे अपनी फ्रेंड को कहा कि तुम एक बार जाके उसके घर फिर दोबारा रिश्ते की बात करो। वो उसके घर दोबारा गई, नहीं मानी। उसकी मदर ने फिर वही बात की कि मैं तो बेशक मान जाऊँ, पर जो लड़की के मामा हैं वो कभी नहीं मानेंगे।
और फिर उन्होंने लड़की की मंगनी कहीं और तय कर दी। जब मेरे पास ये खबर पहुँची तो मुझे बाबा पर गुस्सा आया। मैंने बाबा को कहा कि बाबा, अगर ये रिश्ता नहीं होना था तो अपने मन में क्यों भाव भरा? लड़का पहले रिश्ते के लिए सोचता ही नहीं था और अब उसके मन में भाव आ गए और वो लड़की उसको अच्छी लगने लगी, वो उदास रहने लग गया। तो बाबा से मैं गुस्सा हुई और फिर आप मानोगे, फिर मेरे पास पंद्रह बीस दिनों के बाद खबर आई कि लड़की की मंगनी टूट गई है। जब लड़की की मंगनी टूटने की बात पता चली तो मुझे बहुत खुशी हुई, बहुत खुशी। और मैं समझ गई कि बाबा आप ये रिश्ता करवाना चाहते हो। अगर मंगनी टूटी है तो इसमें आपका ही मतलब आप ही चाहते हो कि उस लड़की के साथ इसकी मंगनी हो। तो फिर कुछ दिन बाद लड़की की जो मदर है ना, वो खुद ही मेरी फ्रेंड के पास आई, कहने लगी कि वो लड़का अच्छा लग गया मुझे, तुम रिश्ते की बात करो, चाहे इसके मामा कुछ भी कहेंगे मैं देख लूँगी, मुझे नहीं परवाह। और फिर देखो लड़के की इसके साथ मंगनी हो गई। कितना बड़ा करिश्मा है कि मंगनी हुई फिर छूटी और शिरडी में मेरे मन में भाव आया। ये सब बाबा की लीला है। और फिर उनकी साईं मंदिर में बिल्कुल साधारण ढंग से शादी हुई। बाबा ने इस जोड़े को आशीर्वाद दिया। मैं कहती हूँ बाबा ने ही अपने भक्त का जो था कन्यादान किया। तो बाबा की जो लीला ना, लीला है ना, अपरंपार है। वो अपने बच्चों के लिए हमेशा ही सोचते रहते हैं, उनको कभी अकेला नहीं छोड़ते। इसलिए हमें बाबा पर पूरा विश्वास करना चाहिए। आज जो ये जोड़ा है ना, बहुत खुश है, इनका प्यारा सा बेटा है, बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं। और मुझे बहुत खुशी होती है कि उस साईं भक्त का जो है घर बस गया, जो शादी के लिए सोचता भी नहीं था। बाबा ने एक माँ बाप का फ़र्ज निभाकर अपने बेटे का रिश्ता किया। बाबा को शत शत प्रणाम है। आप भी अपनी ज़िंदगी में कभी भी निराश मत हुए हो, बाबा आपकी मदद ज़रूर करने आएंगे। पर आप बाबा के प्यारे और अच्छे बच्चे बने, जैसे बाबा चाहते हैं ना आप वैसे कर्म करें। आप किसी का कभी भी बुरा मत चाहें तो बाबा की कृपा आप पर होगी। बस आज इतना ही। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें, ताकि जो मेरे मैसेज है वो सब साईं भक्तों तक पहुंच पाएँ। ओम साई राम।